सो, जैसे कि आपको पता है कि कल के दोनों मेरे प्रेडिक्शन बिल्कुल सही गए एंड मुझे बहुत ही अच्छा लगा कि जयपुर एंड बेंगलोर को पहला जीत मिल गया pro kabaddi में, जिससे जो लीग है वो यहाँ पे और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो चुका है। आज के दिन सिर्फ एक ही मैच खेला जाएगा जो यहाँ पे बंगाल वॉरियर्स बनाम पटना पायरेट्स के बीच में होगा। आइए इस मैच का प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले मैच की इन्फो से शुरुआत किया जाए तो मैच नंबर 20 है जो यहाँ पे Bengal Warriors versus Patna Pirates के बीच में खेला जाएगा रात के 8 बजे श्री कंतीरवा इंडोर स्टेडियम बेंगलुरु में। हेड टू हेड रिकॉर्ड्स पर नजर डाल लिया जाए तो दोनों ही टीम्स 21 बार भिड़ चुकी है, जहां पे बंगाल वॉरियर्स की टीम 5 बार जीती है, पटना पायरेट्स की टीम 13 बार जीती है एंड 3 बार जो मैचेस है वो यहाँ पे टाई हुए हैं। लास्ट टाइम जब दोनों टीम्स भिड़ी थी तो पटना पायरेट्स की टीम ने बंगाल वॉरियर्स को 49-38 के स्कोर से हराया था पीकेएल सीजन 9 में। तो ओवरऑल पटना पायरेट्स का हेड टू हेड में पलड़ा भारी है। दोनों टीम्स की Starting 7 की बात कर लिया जाए, बंगाल वॉरियर्स से शुरुआत किया जाए तो ये यहाँ पे बंगाल वॉरियर्स की Starting 7 रहेगी, जहां पे हमें मनिंदर सिंह, नितिन कुमार, श्रीकांत जाधव, वैभव गर्जे, दर्पण, शुभम शिंदे एंड आदित्य शिंदे देखने को मिल जाएंगे। देखा जाए तो यहाँ पे बंगाल वॉरियर्स का रेडिंग लाइनअप अच्छा परफॉर्म कर रहा है एंड शुभम शिंदे ने तो ग्यारह टैकल पॉइंट स्कोर किया था पिछले मैच में, तो डिफेंस भी काफी अच्छे कॉन्फिडेंस में लग रहे होंगे। पटना पायरेट्स की बात की जाए तो पटना पायरेट्स की ये Starting 7 रहने वाली है, जहां पे हमें सचिन तनवर, सुधाकर एम, मंजीत, नीरज कुमार, सचिन चंद्रशेखर, कृष्ण धुल एंड अंकित जागलान देखने को मिल जाएंगे। पटना पायरेट्स का भी रेडिंग लाइनअप एंड साथ ही साथ डिफेंस लाइनअप सॉलिड है, अच्छा परफॉर्मेंस हर एक प्लेयर दिखा रहे हैं। दोनों टीम्स के Starting 7 को कंपेयर करें इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी से, जिन्होंने भी अभी तक Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया फटाफट चैनल को ज्वाइन कर लो। दो लेग ही कंप्लीट हुए, अभी भी दस लेग बाकी है एंड बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज आपको चैनल पे देखने को मिल जाएगा एंड डेली जो भी अपडेट्स आ रहे हैं वो तो हम शेयर कर रहे हैं। जो भी होम लेग के टिकट्स के अपडेट्स थे मैंने सबसे पहले आपको इन्फॉर्म किया एंड ऐसे और भी इंटरेस्टिंग अपडेट्स होते हैं वो मैं आपको अपकमिंग डेज में सबसे पहले इन्फॉर्म कर देने वाला हूँ। तो Telegram पे जाके at the rate sports seven search करना है, नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। बंगाल वॉरियर्स के साथ शुरुआत किया जाए तो ये यहाँ पे बंगाल की Starting 7 रहेगी, जहां पे रेडिंग में देखने को मिल जाएंगे मनिंदर सिंह, नितिन कुमार एंड श्रीकांत जाधव। वहीं पे पटना पायरेट्स के रेडिंग लाइनअप में देखने को मिल जाएंगे सचिन तनवर, सुधाकर एम एंड मंजीत। देखा जाए तो यहाँ पे दोनों टीम्स का रेडिंग लाइनअप बिल्कुल मजबूत है, बराबरी का चल रहा है, जहां पे मनिंदर अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। पटना पायरेट्स में कोई एक प्लेयर ज्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है, हर एक प्लेयर बराबरी का परफॉर्मेंस दिखा रहा है। बंगाल के टीम से एक पॉजिटिव नोट ये है कि नितिन कुमार जो एक उभरते रेडर है जो अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं, श्रीकांत जाधव भी सपोर्ट कर रहे हैं, तो बंगाल का रेडिंग लाइनअप एंड पटना का रेडिंग लाइनअप बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहा है। कवर डिफेंडर्स की बात की जाए तो बंगाल के पास वैभव एंड दर्पण है, पटना के पास नीरज एंड सचिन है। दोनों टीम्स का कवर जो डुओ है वो बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहा है। डिफेंस की बात की जाए तो यहाँ पे कॉर्नर डिफेंस में शुभम शिंदे एंड आदित्य शिंदे भी अच्छा खेल रहे हैं, कृष्ण धुल एंड अंकित जागलान भी अच्छा खेल रहे हैं। स्लाइटली पटना पायरेट्स की टीम आगे है as compare to Bengal Warriors. अब उन प्लेयर्स के बारे में बात करते हैं जिनके सबके नजरें रहने वाली है। बंगाल वॉरियर्स से शुरुआत किया जाए तो मुझे लगता है कि मनिंदर सिंह पे सबकी नजरें रहेगी। एक बहुत ही बड़ा मुकाबला होने वाला है। देखा जाए तो यहाँ पे मनिंदर सिंह ने तमिल थलाइवास के अगेंस्ट 16 रेड पॉइंट स्कोर किया था एंड ये कॉन्फिडेंस इनको एक और अच्छा पारी खेलने में मजबूर करेगा। मुझे लगता है कि इस मुकाबले में भी ऐसा ही टाइप का नॉक देखने को मिलेगा। एंड पटना पायरेट्स की बात की जाए तो मुझे लगता है कि सुधाकर पे सबकी नजरें रहेगी। इनको मौका दिया गया, ज्यादा नहीं खेले लेकिन कमी खेले, उन कमी में छह टैकल पॉइंट्स सॉरी छह टोटल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया, जिसमें सुधाकर का चार रेड पॉइंट्स था एंड दो टैकल पॉइंट्स था। जो लास्ट में टैकल किया था सुधाकर ने गुजरात जायंट्स के अगेंस्ट, वो बहुत ही अच्छे तरीके से किया था। तो मुझे लगता है कि सुधाकर को मौका मिला पूरे 40 मिनट खेलने का, तो अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएंगे। मेरी प्रेडिक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। मेरी तीन प्रेडिक्शन ये रहने वाली है। सबसे पहला कि मनिंदर सिंह इस मुकाबले में बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएंगे। दूसरा प्रेडिक्शन ये है कि अंकित जागलान तीन से ज्यादा टैकल पॉइंट्स करेंगे एंड नहीं तो कोई एक कवर डिफेंडर हाईफाई स्कोर करेगा। एंड तीसरा प्रेडिक्शन यह है कि बंगाल वॉरियर्स की टीम ये मुकाबला जीतेगी। अंदर ही से मुझे लग रहा है कि बंगाल की टीम इस मुकाबले में अच्छा खेल सकती है। पटना की टीम बहुत ही गैप के बाद खेल रही है, तो ये थोड़ा दिक्कत दे सकता है पटना पायरेट्स को। अब आपको क्या लगता है? अगर आपको लगता है कि बंगाल की टीम जीतेगी तो आप ब्लू हार्ट कमेंट कर सकते हो, और अगर आपको लगता है कि पटना पायरेट्स की टीम जीतेगी तो आपको क्या करना है, आपको पता है, ग्रीन हार्ट कमेंट कर देना है। एंड अभी फिलहाल के लिए pro kabaddi का लेटेस्ट पॉइंट्स टेबल नहीं देखा है तो सिर्फ पॉइंट्स टेबल के लिए आप लेफ्ट साइड पर क्लिक करके देख सकते हो। एंड अगर आपको साथ ही में top raiders and top defenders भी जानना है तो राइट साइड पर क्लिक करके देख सकते हो। तब तक मैं मिलता हूं ऐसे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.